शहर के सड़कों के साथ महाराजबाग चुडिया घर में गर्मी का प्रकोब बढ़ता जा रहा है अप्रेल के महीने की शुरुआत होने से पहले ही पराच 40 डिग्री सेल्सियस पर पहुँच गया है जिसके चलते प्राणियों को गर्मी से बचाने की उद्देश से महाराजबाग में हर तरका जतन किया जा रहा है इसी शुरुंकला में महाराजबाग में वन्यजीवों को रहत पहुचाने के लिए कुलर लगाए गए है शहर में बढ़ती गर्मी के कारण इंसानों से लेकर जानवरों तक हर किसी को अनेक समस्याओ का सामना करना पड़ रहा है जिसके चलते महाराजबाग में जानवरों को गर्मी के कारण परिशान ना होना पड़े इसलिए महराजबाग में जानवरों के लिए कुलर लगाए गए है महराजबाग में पशु पक्षियों को गर्मी से निजात दिलाने के लिए कई प्रयास किये जा रहे है कुछ पिंजरों में विशाल पेड़ होने से उन्हें च्छाव मिलती है लेकिन जिन पिंजरों में कोई पेड़ नहीं है ऐसे में वहां ग्रीन नेट वो बोरिया लगा कर सुबह शाम पानी का छिड़काओ किया जा रहा है बाग, भालू, तेंद हुए वपक्षियों को गर्मी से राहत दिलाने के लिए उनके पिंजरों में कूलर लगाए गया है वहीं पशुपक्षियों को पिंजरों के सामने सुबह और शाम पानी का छिड़काओ किया जा रहा है इसके अलावा प्राणियों के खाने की सामगरी की मात्रा में भी परिवर्टन किया गया है जनाब तकलीफ उठने बैठने की नहीं, तकलीफ बवासिर की है बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आईरुवेद तथा आधनिक लेजर से उप्चार अभियुदै पाइल्स लेजर हॉस्पिडल, लोहार समाज भवन के पीछे, महा पुष्प सोसाइटी, शताब दीनगर चौक से, मनीश नगर रोड नागपूर